Print a file. इस पाठ में हम पढ़ने वाले हैं कि कैसे एक फाइल या डॉक्यूमेंट का प्रिंट लिया जाता है। जब आप डॉक्यूमेंट या फाइल के काम खत्म कर चुके हैं, यदि आप उसे सबमिट करना चाहें तो आप उसे सीडी फॉर्मेट या किसी अन्य सोर्स द्वारा नहीं कर सकते। अतः आपको फाइल या डॉक्यूमेंट से प्रिंट लेना होगा। प्रिंट आउट लेने से पहले चेक करें कि कंप्यूटर प्रिंटर से कनेक्टेड है क्या और सेटिंग्स प्रिंटिंग के लिए कॉन्फ़िगर्ड है। यदि हाँ, तो इस प्रोसीजर को फॉलो करें। फाइल को प्रिंट करने के लिए फाइल को ओपन करें और फाइल मेन्यू को सिलेक्ट करें। प्रिंट ऑप्शंस को चूज करें या कंट्रोल प्लस पी को प्रेस करें और प्रिंट डायलॉग बॉक्स ओपन होगा। प्रिंट डायलॉग बॉक्स में पहले आप नेम बॉक्स को नोटिस करेंगे, जहां ये डिस्प्ले करता है प्रिंटर का नाम जो कनेक्टेड है। पेज रेंज में कुछ ऑप्शंस होंगे। ऑल, यदि हम इस ऑप्शंस को चेक करेंगे तो फाइल के सभी पेजेस प्रिंटिंग के लिए ले लिए जाएंगे। करंट पेज, इस ऑप्शन द्वारा आप स्पेसिफिक पेज को सिलेक्ट कर सकते हैं। यदि हमें बीच के तीन पेजेस का प्रिंट आउट लेना है तो हम पेजेस ऑप्शंस के लिए ऑप्ट कर सकते हैं। इस ऑप्शन में हम पेज नंबर को मेंशन कर सकते हैं जो हम प्रिंटिंग के लिए देना चाहते हैं, और इस ऑप्शन के नीचे कुछ और भी हैं इंस्ट्रक्शंस, बस उन्हें फॉलो करें। कॉपीज से हम प्रिंटिंग के नंबर ऑफ कॉपीज को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर और भी कुछ ऑप्शंस हैं, जैसे कि प्रिंट what, print और जूम ऑप्शन, जो ज्यादा नहीं, और ओके पर क्लिक करें। यदि सिस्टम कॉन्फ़िगर ना हो तो जब हम फाइल मेन्यू से प्रिंट ऑप्शंस पर क्लिक करेंगे और एक डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा। एक डायलॉग बॉक्स एक मैसेज के साथ कि यहाँ कोई भी प्रिंटर इंस्टॉल नहीं है। यहाँ कुछ और अन्य ऑप्शंस हैं जो आगे आने वाले पाठों में डिस्कस किए जाएंगे। अब आप अपने आप एक फाइल से प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। बिटवीन प्रिंट आउट या कलर आपके प्रिंटर के टाइप पर बेस्ड है।